हेलो एवरीवन, बेटा आज हम पढ़ेंगे फ्रस्ट्रम। तो हम सबसे पहले सीखते हैं बेटा फ्रस्ट्रम होता क्या है, वो चीज़ समझते हैं पहले। देखिए बेटा ये अपने पास एक कोन है, क्या है बेटा? कोन। अब कोन को मैंने एक, ये बेस है इसका, कोन का क्या कहलाता है बेटा? ये बेस। क्लियर। अगर मैंने बेस के पैरेलल एक प्लेन लिया और उससे इस कोन को कट कर दिया बेटा, ऐसे प्लेन पे कट कर दिया बेटा, ठीक है, इस कोन को ऐसे कट कर लिया तो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, ऊपर वाला एक कोन बन गया और नीचे वाला देखो बेटा कट के ऐसा आ जाएगा पार्ट। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये लाइन, ये वाला प्लेन और ये वाला प्लेन दोनों देखो बेटा पैरेलल हो जाएंगे, दो प्लेन हो गए ना इस बार इसमें, क्लियर। तो ये जो बेटा, ये जो शेप बनी है बेटा, ये कहलाती है क्या? फ्रस्ट्रम। क्लियर, समझ में आ गया? दोबारा समझना, अगर मैंने बेस के पैरेलल इस कोन के अंदर बेस के पैरेलल एक प्लेन से इस कोन को कट किया बेटा, तो देख बेटा दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया ये, एक ऊपर अपर छोटा कोन हो गया बेटा, नीचे जो शेप बनी बेटा उसको हम क्या करेंगे? फ्रस्ट्रम। अब देखिए फ्रस्ट्रम में आपको देखो बेटा दो रेडियस नजर आ रही होंगी, एक ऊपर वाले पार्ट की और एक नीचे वाले पार्ट की। मान लीजिए उसको छोटे वाले पार्ट को मैंने मान लिया आर वन और बड़े वाले पार्ट की रेडियस मैंने मान ली आर टू। क्लियर। और ये इनके बीच की हाइट होगी एच, ये हो गई बेटा इनके बीच में स्लैंट हाइट। क्लियर, समझ आ गया? ये क्या हो गया बेटा? फ्रस्ट्रम हो गया। क्लियर। अब फ्रस्ट्रम में बेटा देखो कुछ फॉर्मूलाज हैं वो आपको याद रखने पड़ेंगे। जैसे कोन में बेटा जब सी एस ए निकालते थे हम तो क्या होता था? पाई आर एल, ठीक है। अब यहाँ जब फ्रस्ट्रम में मैं सी एस ए निकालूंगा तो पाई आर देखो बेटा दो हो गई, आर वन और आर टू। क्लियर। तो देखो pi R one plus R two into L, ठीक है ना। कोन के तरीके से निकालना, याद रखना है अपने को। को भाई कोन में जो होता था वो पाई आर एल होता था, अब इसमें दो आर हो गए तो देखो बेटा pi into R one plus R two into L. Clear. देखिए टोटल Surface area देखिए बेटा सी एस से, सी एस ए तभी निकाला है, प्लस बेटा जो अलग अलग फेस होते हैं, देखो नीचे वाला पार्ट हो, ये सरफेस हो गया पर प्लस अपर सरफेस हो गया, तो पाई आर वन का square plus pi R two का स्क्वायर, क्योंकि नीचे बेटा एक सर्कल बन गया ना, ऊपर पे क्या है एक सर्कल है, ठीक है। तो ये क्या हो गया बेटा टोटल Surface area. क्लियर, समझ में आ गया? रटना नहीं है, समझ के करना है। क्लियर। तो देखिए पाई कॉमन ले लिया बेटा, पाई तो ये है कर्व Surface area, यहाँ पाई कॉमन ले लिया तो आर वन का स्क्वायर प्लस आर टू का स्क्वायर। क्लियर। अब देखिए बेटा वॉल्यूम देखिए, कोन में क्या होता था one by three pi R square H. अब देखिए इसमें देखिए one by three R one का स्क्वायर प्लस आर टू का square plus R one into R two, clear, into H. ये ध्यान रखना बेटा इसको, बच्चे को लगता है sir R one plus R two का होल स्क्वायर, यहाँ two R one R two होना चाहिए था, two R one R two नहीं होता बेटा, one by three pi into R one का स्क्वायर प्लस आर टू का square plus R one into R two into H. Clear. अच्छा इनके प्रूफ बेटा आप अपनी बुक से देख सकते हैं, ठीक है, फिर भी आपको समझ में नहीं आई तो मैं आपको समझा दूंगा। क्लियर। तो देखिए आपको याद होने चाहिए, फॉर्मूला याद जरूर होने चाहिए। क्लियर। ये हो गया इसका वॉल्यूम। अब बेटा देखो स्लैंट हाइट और देखिए बेटा स्लैंट हाइट कोन में क्या होती थी R square plus H square का अंडर रूट, ठीक है। इसमें क्या होती बेटा दोनों जो रेडियस है बेटा उनका डिफरेंस, उसका whole square plus H square, यानी कि बड़ी वाली में छोटी वाली का रेडियस सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, उसका स्क्वायर करूंगा प्लस एच स्क्वायर। क्लियर, ये बात समझ में आ गई। तो बेटा देखिए अब इसके क्वेश्चंस करते हैं हम। देखिए देखिए बेटा फर्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रस्ट्रम का, a drinking glass is in the shape of frustum, ठीक है, of a cone of height 14, frustum of a cone of height 14 centimetre, ठीक है। The diameter of its two circular ends are 4 centimetre and 2 centimetre, find the capacity of the glass. Capacity का मतलब होता है बेटा वॉल्यूम फाइंड आउट करना है, किसका, ग्लास का। ग्लास किस फॉर्म में है, फ्रस्ट्रम की में, ठीक है। उसका अपर एंड और लोअर एंड का डायमीटर दे रखा है 2 और 4, यानी कि रेडियस दे दी बेटा आपको, क्लियर। तो देखिए बेटा कैसे सोल्व करेंगे वो समझिए। देखिए बेटा ये ग्लास है बेटा, तो ग्लास का अप लोअर एंड मान लिया, ये मैंने क्या मान लिया, अपर एंड मान लिया। तो देखिए डायमीटर दे रखा है लोअर एंड का 2 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी होगी, 1 सेंटीमीटर, ठीक है। छोटी वाली रेडियस को मैंने आर वन से डिनोट किया, बड़ी वाली रेडियस को मैंने किससे डिनोट किया, are to से, क्लियर। तो are to कितना हो गया बेटा, 2 सेंटीमीटर, क्योंकि डायमीटर दे रखा है इसका 4 सेंटीमीटर, ठीक है। और हाइट दे रखी है बेटा 14 सेंटीमीटर, ठीक है, तो 14 हो गया बेटा, हाइट हो गई, क्लियर। कह रहा है इसकी कैपेसिटी बताओ, कैपेसिटी का मतलब बेटा वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम क्या होता है फ्रस्ट्रम का, one by three pi into R one का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two into H, clear, समझ में आ गया। तो देखिए वन बाई थ्री पाई के value twenty two upon seven, R one बेटा are to, are one और are to आपको पता ही है बेटा, आर वन टू वन है, सॉरी आर वन कितना बेटा, ये डायमीटर था, आर वन कितना हो गया, 1 हो गया, और are to कितना हो गया, 2 हो गया, क्लियर, समझ में आ गया, ठीक है। डायमीटर था तो ये रेडियस हो गई। तो देखिए 1 पहले पुट कर दिया बेटा, और इसको सोल्व किया तो बेटा कितना आ गया अपने पास, सोल्व करने के बाद 102 two by three centimetre cube, clear, समझ में आ गया, ठीक है भाई। ये वो फॉर्मूला लगाना था बेटा, सारी वैल्यूज आपके पास थी, आपको उनकी वैल्यू पुट करनी थी और बेटा इसको सोल्व करना था, क्लियर। नेक्स्ट देखिए बेटा, देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the slant height of a frustum of a cone is 4 centimetre, L दे दिया आपको, एंड द पेरीमीटर यानी circumference of its circular ends are 18 and 6 centimetre. इस बार आपको डायरेक्ट क्या नहीं दिया बेटा, रेडियस नहीं दी, आपको सरकमफेरेंस दी है, यानी कि टू पाई आर, ठीक है ना, एक की 18 और एक की 6। कह रहा find the curved surface area of the frustum. तो देखिए बेटा कैसे सोल्व करेंगे ये समझिए। देख बेटा ये बेटा मैंने फ्रस्ट्रम बना लिया, क्लियर। नीचे वाले की रेडियस आर वन मान ली, छोटी वाली और बड़ी वाली रेडियस क्या मान ली, are to. Slant height आपको दे रखी है 4, क्लियर। देखिए सरकमफेरेंस ऑफ अपर पार्ट यानी बड़े वाला जो पार्ट बेटा उसका कितना दे दिया, 18, ठीक है। तो, तो सरकमफेरेंस क्या होता है, two pi R two, radius R two है ना पर की, two pi R two equal to eighteen, तो are to निकाला तो बेटा नाइन बाई पाई हो गया, क्लियर। ऐसे देखिए बेटा सरकमफेरेंस ऑफ लोअर पार्ट कितना दे रहेगा, 6, in two pi R one equal to six, तो आर वन कितना आ गया, three by pi, clear. Slant height दे रखी है 4। कर्व surface area देखिए बेटा क्या होता है, pi into R one plus R two into L, ये कर्व surface area होता है किसका, फ्रस्ट्रम का। तो आर वन और are to की वैल्यू देखो बेटा मैं इसके अंदर पुट कर दूंगा, three by pi plus nine by pi into L. ये बेटा एलसीएम लिया तो पाई आ गया, एलसीएम 11 नहीं है बेटा ये पाई है, ठीक है, पाई एलसीएम लिया, three plus nine by pi into four, pi से पाई क्या हो गया cancel, three plus nine twelve into four forty eight centimetre square, clear. तो बेटा ये अपना सेकंड क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट देखिए बेटा, A fez the cap used by the Turks Turks is shaped like the frustum of cone. देखो बेटा ये दे रखा आपको, ये कोन की शेप में बेटा कोई कैप है, क्या है, कैप, ठीक है। If the radius of the, अब एक बात ध्यान रखना बेटा, कैप जो होते हैं बेटा, जब आप ओढ़ते हैं कैप को, ठीक है, तो एक एंड जो होता है बेटा ओपन होता है और एक क्या होता है, कवर होता है, तभी तो आप ओढ़ पाएँगे। अगर दोनों ही कवर हो गए तो ओढ़ कैसे पाएँगे उसको, ठीक है ना, पहन नहीं पाएँगे बेटा उसको। तो देखिए आपने इसको पहनना है बेटा, तो इसका मतलब अप लोअर एंड जो है बेटा वो ज़्यादा चौड़ा होगा, ये बात सिंपल समझ में आ गई, तभी तो आपके सिर में आएगी वो, क्लियर। तो देखिए ये ओपन रहेगा, ठीक है, तो ओपन एंड की जो साइड, जो ओपन एंड है बेटा उसका रेडियस दे रखा है टेन सेंटीमीटर और जो अपर बेस है उसका फोर सेंटीमीटर, अपर वाला फोर हो गया, clear. And slant height fifteen centimetre. कह रहा find the area of the material use for making it, कह रहा मटेरियल यूज कितना किया गया है वो बताइए। तो देखिए बेटा कैसे सोल्व करेंगे। तो देखिए बेटा जब मैंने इसको फ्रस्ट्रम को बनाया तो देखो नीचे से मैंने इसको <clears throat> चौड़ा कर दिया बेटा, बड़े वाले पार्ट नीचे आ गया, ऊपर वाला पार्ट क्या हो गया, छोटा हो गया, क्लियर। ये बात समझिएगा क्यों हुआ वो समझिए, क्योंकि आपने इस कैप को बेटा देखिए आप जब पहनेंगे इसको तो नीचे वाला पार्ट देखो बेटा अगर ओपन नहीं हुआ तो आप इसको पहन नहीं पाएँगे, क्लियर। ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो are to कितना हो गया, टेन सेंटीमीटर। मैंने कहा था मैं जो बड़े वाला पार्ट होगा बेटा उसको are to मानूंगा, ठीक है। तो are to हो गया टेन सेंटीमीटर, आर वन हो गया बेटा फोर सेंटीमीटर और स्लेंट हाइट कितनी दे दी, फिफ्टीन। कह रहा बताओ कितना मटेरियल यूज हुआ है। तो मटेरियल यूज क्या होता है बेटा, कि कितना उसमें मटेरियल लगा है, यानी कर्व Surface area लगा होगा, ठीक है, प्लस पाई आर वन का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि यही क्लोज है बेटा, ये तो ओपन पड़ा है, नीचे वाला पार्ट तो ओपन है ना ये, तो इसमें तो कुछ लगा ही, मटेरियल नहीं लगा हुआ। अगर मटेरियल इसके अंदर लग गया तो बेटा आप पहन नहीं पाते इसको, ठीक है ना। तो देखिए ये इसमें मटेरियल नहीं लगा हुआ, इसमें लगा हुआ तो पाई आर वन का स्क्वायर अलग से ऐड हो जाएगा, क्लियर। यानी कि टोटल Surface area देखो बेटा मैंने आपको क्या समझाया था, curved surface area plus pi R one का स्क्वायर प्लस पाई are to का स्क्वायर, ठीक है ना। लेकिन ध्यान से देखेंगे बेटा कि ये तो ओपन है, क्लोज नहीं है, इसलिए इसका एरिया ऐड नहीं करेंगे, क्लियर। तो सिर्फ यही ऐड होगा एरिया पाई आर वन का स्क्वायर, क्लियर। तो फ्रस्ट्रम का जो कर्व्ड Surface area होता है वो क्या होता है, pi into R one plus R two into L, ठीक है। फॉर्मूला आपको पता ही है, पाई आर वन का स्क्वायर, ये आपको पता है क्यों ऐड किया है, ठीक है, नीचे वाला क्यों ऐड नहीं किया, ये आपको समझा दिया मैंने। देखो बेटा वैल्यू आपको पता है, आर वन और are to आपको पता है, रख दी वैल्यू, एल भी पता है और बेटा आर वन भी पता है, ठीक है। वैल्यू इसको सोल्व किया बेटा, सोल्व करने के बाद क्या आ गया आपके पास, ये रिक्वायर्ड रिजल्ट आ गया, समझ में आ गया। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ये बस सिर्फ यही है इसमें इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, कि ये, ये ऊपर वाला ऐड क्यों किया, नीचे वाला ऐड क्यों नहीं किया, ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो एंड जो बेटा जिस एंड से आप उसको पहनेंगे बेटा तो वो तो ओपन ही है ना, ओपन एंड वो बोल भी रहा है कि वो टेन सेंटीमीटर रेडियस वाला एंड है जो है वो ओपन है, तो ओपन है बेटा वो एरिया ऐड नहीं होगा, क्लियर। तो नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट देखिए बेटा, कंटेनर है बेटा ओपन फ्रॉम द टॉप, ये किस कहाँ से ओपन है बेटा, टॉप से ओपन है। इस, इस लाइन को जरूर पढ़ना बेटा, open from the top and made up of a metal sheet in the shape of form of, form of a frustum of a cone of height sixteen centimetre, height दे दी बेटा उसकी। Radii of lower end upper end are six and eight, यानी कि अपर वाला एंड जो है बेटा वो बड़ा है, लोअर वाला जो है वो छोटा है, ठीक है, क्या बोल रहा है ये। और अपर एंड कैसा है, ओपन है, ठीक है, और हाइट जो है बेटा वो ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, respectively. Find the cost of the, पहले तो हम इसकी बात करते हैं, बाद में आगे का पढ़ेंगे, वो समझिए। देखिए बेटा वो कह रहा है कि लोअर एंड जो है बेटा वो छोटा है, बड़ा अपर एंड जो है बेटा वो बड़ा है, ठीक है, ये बात आप उसने दे रखी है क्वेश्चन के अंदर। और कह रहा है लोअर एंड जो है उसकी रेडियस आठ सेंटीमीटर, बड़े वाला जो एंड है बेटा उसकी रेडियस कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। और जो स्लेंट हाइट है बेटा, सॉरी जो हाइट है बेटा वो कितनी दे रखी है उसकी सिक्सटीन सेंटीमीटर, क्लियर, ये बात समझ में आ गई, ठीक है। इसके अंदर मिल्क भरा जा रहा है, क्या भरा जा रहा है बेटा, मिल्क, ठीक है। और वो पूछ रहा है, पहले तो पूछ रहा है मिल्क की कि इसके अंदर जो मटेरियल यूज होगा वो बताओ कितना होगा। तो मटेरियल बेटा कर्व्ड Surface area use होना है पाई आर एल, ठीक है ना, pi into R one plus R two, तो ये एल की जरूरत पड़ेगी बेटा आपको, ठीक है। तो मैं स्लेंट हाइट निकाल रहा हूँ, स्लेंट हाइट का फॉर्मूला आपको पता ही बेटा, R two minus R one का whole square plus H square, क्योंकि फर्स्ट टर्म में ऐसे निकलता है, क्लियर। तो ट्वेंटी माइनस एट का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन का स्क्वायर, क्लियर। इसको सोल्व किया तो कितना आ गया बेटा, ट्वेंटी सेंटीमीटर, क्लियर। अब देखिए बेटा कैपेसिटी ऑफ द कंटेनर, पहले मैं कैपेसिटी निकाल रहा हूँ कंटेनर के अंदर कि कितना मिल्क उसके अंदर आएगा। तो one by three pi R one का स्क्वायर प्लस आर टू का square plus R one R two into H, ठीक है। तो वन बाई थ्री, तो देखिए बेटा मैंने पाई की वैल्यू यहाँ पे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रख दी, जबकि उसने दे रखा है को दे रखा है बेटा क्वेश्चन के अंदर कि पाई की वैल्यू जो है थ्री पॉइंट वन फोर रखनी है, ठीक है। तो आर की वैल्यू देखिए बेटा क्या होगी, आर वन एट का स्क्वायर ट्वेंटी का square R eight into twenty into sixteen. देखो बेटा इसको सोल्व किया तो पाई की वैल्यू मैंने रख दी three point one four, clear. इसको सोल्व किया दिया गया ten four four nine point nine two centimetre cube, centimetre cube. अब एक लीटर जो होता है बेटा वो होता है थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। इसका मतलब थाउजेंड से मैं अगर मैं डिवाइड लगा दूँ तो बेटा इतने लीटर हो गया ten point four four nine litre, clear. अब देखिए बेटा cost of one litre milk दे रखी है बेटा आपको ट्वेंटी रुपीज़, तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी ट्वेंटी इंटू जो जितना लीटर उसके अंदर मिल्क था उसको मल्टीप्लाई कर दो, तो अप्रोक्सीमेट कितना आ गया टू जीरो नाइन, क्लियर। और देखिए बेटा अब इसने ये और पूछ रहा है कि बताओ कितना मटेरियल इसके अंदर यूज हुआ है इसको बनाने में। तो बेटा देखिए इसका टोटल Surface एरिया निकालने की कोशिश करते हैं, वो समझिए कैसे निकालेंगे। तो देखिए area of metal sheet use वो समझिए क्या होगा, curved surface area plus pi R one का स्क्वायर, ये क्यों है वो समझिए। देखिए कितना मटेरियल इसके अंदर यूज हुआ है, तो देखिए बेटा curved surface area plus pi R one का स्क्वायर, इस बार नीचे वाला पार्ट यूज हुआ है बेटा, ठीक है ना। कह रहा अपर वाला तो देखो ओपन दे रखा है क्वेश्चन में, आप पढ़ेंगे तो अपर एंड इज ओपन बोल रहा है बेटा, तो ऊपर वाला एंड ऐड नहीं होगा, ठीक है, तो नीचे वाला ऐड होगा इस बार पाई आर वन का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो बेटा कर्व्ड Surface एरिया का फॉर्मूला लगा दिया प्लस पाई आर वन का स्क्वायर, ठीक है। तो आर वन आर टू अपने को पता है, एल भी मैंने निकाल दिया, वैल्यू पुट की बेटा, तो ये कितना आ गया three two four into three one four by hundred centimetre square. इसको मैंने पूरा सोल्व इसलिए नहीं किया क्योंकि आगे भी दे रखा है। Cost for making hundred centimetre square कितना दे रखा है बेटा एट रुपीज़, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर का कितना हो जाएगा एट बाई हंड्रेड, ठीक है। और इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आपका एरिया है, तो बेटा इसको इससे क्या कर दोगे मल्टीप्लाई कर दोगे। इसको सोल्व किया बेटा कैलकुलेटर से कर लेना और एक बार सोल्व करके देख लेना, one fifty six point seven five centimetre इतने रुपीज़ क्या हो जाएगा बेटा इसका कॉस्ट हो जाएगा। समझ में आ गया, क्लियर। नेक्स्ट देखिए बेटा, देख बेटा जब फिफ्थ क्वेश्चन आप पढ़ेंगे तो फिफ्थ क्वेश्चन को समझना, कह रहे कौन है, क्या है बेटा, कौन है, ठीक है। उसकी हाइट दे रखी है टोटल ट्वेंटी, कितना दे रखा है टोटल हाइट उसका, ट्वेंटी दे रखी है, ठीक है। रीड और देखिए बेटा, और कह रहा है कि अब जो एंगल बन रहा है ना बेटा, वर्टिकल एंगल बन रहा है वो सिक्सटी है, तो ये पूरा एंगल कितना बन रहा है बेटा, वो सिक्सटी बन रहा है, ठीक है, वो दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, क्लियर। ये बात आप समझ गए, सिर्फ इतना ही दे रखा है। उसके बाद क्या कह रहा है बेटा, वो कह रहा है कि जो कोन है ना उसको बिल्कुल बीच में से कट कर दिया आपने, क्या कर दिया बेटा, कट कर दिया, ठीक है। तो दो पार्ट बन गए होंगे, एक तो क्या बन गया बेटा, कोन का बन गया होगा पर छोटे वाला पार्ट ऊपर, और नीचे वाला क्या बन गया बेटा, फ्रस्ट्रम, ठीक है। तो नीचे देखो बेटा फ्रस्ट्रम ये बन गया, क्लियर, ये नीचे वाला पार्ट जो है बेटा फ्रस्ट्रम बन गया। अब बीच में से कट किया तो बेटा देखो टेन टेन पार्ट्स में डिवाइड हो गया, टेन सेंटीमीटर ये, टेन सेंटीमीटर ये, ठीक है। तो ये फ्रस्ट्रम बन गया नीचे वाला। मान लीजिए इसकी रेडियस आर वन है अपर की, और नीचे वाला क्या है are to, और हाइट क्या है टेन सेंटीमीटर, क्लियर। कह रहा है अब, अब आगे बोलो, देखो बेटा अब क्वेश्चन को पढ़ना, आगे क्या बोल रहे हैं, कह रहा है नीचे वाला जो पार्ट है ना बेटा फ्रस्ट्रम, उसको उसने कन्वर्ट कर दिया बेटा एक वायर में कन्वर्ट कर दिया, किसमें कर दिया, वायर में, ठीक है। उसका डायमीटर दे रखा one by sixteen, one by sixteen centimetre, और कह रहा है उसकी हाइट लेंथ बताओ, क्या बताओ बेटा उसकी लेंथ बताओ, यानी कि बेटा ध्यान से देखना, इसका जो वॉल्यूम होगा बेटा वही तो इसका वॉल्यूम होगा, दोनों को इक्वेट करा के मैं लेंथ निकाल दूंगा, क्लियर। ये बात समझ में आ गई कॉन्सेप्ट, पिछले पार्ट में हमने जो सीखा था उसका यूज करेंगे बेटा इसमें, क्लियर। तो volume of frustum equal to volume of wire, ठीक है। अपर वाले पार्ट में उसने कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ लोअर पार्ट को कहा है, इसने इसमें वायर में कन्वर्ट कर दिया, तो लोअर पार्ट की बात कर रहा हूँ मैं। तो लोअर पार्ट तो फ्रस्ट्रम का मैंने एरिया लगा दिया, वॉल्यूम लगा दिया, one by three pi R one का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one R two into ten, ten क्या बेटा इसकी हाइट है, क्लियर। और बेटा वॉल्यूम ऑफ वायर, वायर जो होता है बेटा सिलेंड्रिकल शेप में होता है, तो pi into one by thirty two into one by thirty two into H, H one length मान ली मैंने एच वन, क्लियर। तो देखो बेटा एच वन निकालना है, तो एच वन देखो बेटा मैंने सोल्व किया तो thirty by two, thirty two और थर्टी टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएंगे बेटा, देखो बेटा ये आ जाएगा, क्लियर। इसको मैंने मान लिया इक्वेशन फर्स्ट, यानी कि अगर मेरे पास बेटा आर वन are to आ जाए तो बेटा मेरे पास एच वन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, क्लियर, ठीक है। तो देखो बेटा आर वन और are to कैसे निकालेंगे, ये हमारा काम है, ये निकालते हैं। देखिए बेटा, देखिए बेटा अगर मैं ध्यान से देखूँ बेटा, अगर मैं इस ट्रायंगल में जाऊँ ओ ए बी, ठीक है, और बेटा देखो ये एन एम इसको ज्वाइन कर रखा है, ठीक है, ओ ए बी इस ट्रायंगल में रहो, अगर ये टोटल एंगल सिक्सटी था तो बेटा ये थर्टी हो गया, क्लियर। तो देखिए बेटा इस ट्रायंगल को ले लिया मैंने, ओ ए बी, ये थर्टी हो गया एंगल, ठीक है, ये are to radius थी, ये आर वन रेडियस है, क्लियर, इसको एम एन मान रखा है, तो ये बिल्कुल बीचों बीच था बेटा, ये टेन सेंटीमीटर हो गया और ये कितना हो गया ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखिए बेटा triangle A N M, A N M नजर आई, ट्रायंगल ए एन एम, मैं टेन थर्टी लगा रहा हूँ, क्या लगा रहा हूँ टेन थर्टी, क्या होता है बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है ना। तो R one upon ten, tan thirty कितना होता है बेटा, one by root three, R one by ten, R one की वैल्यू कितनी आ गई, टेन बाई रूट थ्री। ये बात समझ में आ गई। ऐसे बेटा देखिए अगर मैं इस ट्रायंगल में आ जाऊँ ओ ए बी के अंदर, ठीक है ना, बड़ी वाली ट्रायंगल के अंदर आ गया, टेन थर्टी लगाया तो आर टू बाई ट्वेंटी हो जाएगा। देखो ओ ए ट्वेंटी ना, तो आर टू बाई ट्वेंटी, ठीक है। तो देखिए टेन थर्टी की value one by root three, तो आर टू की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी बाई रूट थ्री। अब मेरे पास आर वन भी आ गया और क्या आ गया बेटा, आर टू भी आ गया। अब आर वन और आर टू की वैल्यू मैं यहाँ पुट कर दूंगा तो बेटा मेरे पास एच वन आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए बेटा ये कैसे सोल्व करेंगे वो समझिए। तो मैंने आर वन और आर टू की वैल्यू पुट कर दी, देखो ten by root three, ten by twenty by root three का स्क्वायर, ठीक है। इसको सोल्व किया बेटा, तो देखिए ये हंड्रेड बाई थ्री हो गया, ये फोर हंड्रेड बाई थ्री हो गया, ये क्या हो गया टू हंड्रेड बाई थ्री, ठीक है। इसको सोल्व किया तो सेवन हंड्रेड बाई थ्री हो गया। इसको मल्टीप्लाई कर लेते तो बेटा देखिए क्या हो गया, ये seven nine six four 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 point four four centimetre, ठीक है। और बेटा देखो मीटर में कन्वर्ट करूँगा तो हंड्रेड से डिवाइड लगा दिया, तो ये क्या हो गया बेटा इतने मीटर, ये क्या आ गई उसकी लेंथ आ गई। समझ आ गया, क्लियर। तो बेटा ये अपना फर्स्ट टर्म क्लियर हो गया। अब जब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा बेटा उसके अंदर हम लोग सरफेस एरिया वॉल्यूम के कुछ अच्छे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। कुछ जो क्वेश्चंस हैं बेटा जो एनटीएसई में आए हुए हैं क्वेश्चंस हैं, कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हैं, वो सब अगले वीडियोस में हम सीखेंगे, क्लियर। और बेटा आपको बता दें कि आपका जो कल टेस्ट होगा एक ट्वेंटी मार्क्स का, जिसमें probability, surface area and volume और एरिया रिलेटेड टू सर्कल के क्वेश्चंस आएंगे, क्लियर। तो इन क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना बेटा, तीनों चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ लेना, उसमें ट्वेंटी मार्क्स का पेपर लिया जाएगा। थैंक यू बेटा।